देखो ies light आपने डाली है ना, तो ies light का मल्टीप्लाई बढ़ाइए, आपने उसका मल्टीप्लाई बढ़ाया नहीं है। आपने अगर अपने इधर पे इसके अंदर ies light डाली, इधर पे ies light दिख ही नहीं रहा है मुझे। ies light का मल्टीप्लाई बढ़ाओगे तब वो नज़र आएगा, सिर्फ ऐसे डाल के रखने से नहीं होता है। ies light, ies light आपने डाला है, डाल के रखने से उसको मतलब नहीं होता है। उसकी मल्टीप्लाई, उसकी पावर को बढ़ाइए, उसकी पावर को आपने बढ़ा के नहीं रखा है। आपने ies light डाला है, कोई डाउट नहीं, डाला भी होगा, तो प्रॉब्लम क्या है कि आपने मल्टीप्लायर नहीं बढ़ाया होगा उसका। जैसे क्या होता है, अभी यहाँ पर तो मल्टीप्लाई मेरी बढ़ी हुई है, जैसे कि क्या है, vray camera में थोड़ा सा मल्टीप्लाई बढ़ाना पड़ता है। अगर मैंने लाइट को, अगर मैंने यहाँ पर मल्टीप्लाई अगर मेरे पास है ही नहीं तो अंधेरा दिखेगा, समझ रहे हो। मल्टीप्लायर अगर आप डालोगे नहीं तो अंधेरा दिखेगा। जब आप उसकी जो पावर को बढ़ाओगे तब आपको वहाँ पर लाइट नज़र आएगी, render के अंदर मैं बोल रहा हूँ। अभी यहाँ पर आपको लाइट ज़्यादा दिख रही है। अभी मैं इधर पे अगर मैं vray camera डाल दूँ, vray camera मैं यहाँ पर डाल दूँ, vray camera मैं यहाँ पर डाल दिया, अगर मैं आपको अगर मैं लाइट करके दिखाऊँ, देखो आप बोले अभी यहाँ लाइट आ ही नहीं रही मेरे में, आपको यहाँ पर दिख रहा है लाइट, अरे कहाँ नहीं दिख रहा है, vray camera में नहीं दिख रहा है लाइट, ठीक है। तो आपको मल्टीप्लाई बढ़ाना पड़ेगा तब आपको यहाँ पर नज़र आएगा लाइट, ठीक है। अभी लाइट न, लाइट आपने डाला, लाइट मैंने भी डाला, मैं भी देखो लाइट नज़र नहीं आ रही है। क्यों नहीं नज़र? क्योंकि मैंने vray camera यूज़ किया और उसमें लाइट थोड़ा सा डल हो जाती है, कम हो जाती है। तो देखो लाइट इधर में भी देखो काफ़ी ज़्यादा ब्राइटनेस कम हो गई यहाँ पर, मेरे को लाइट को बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। इस चीज़, इस चीज़ को मेरे को अप्लाई करने के मेरे को मल्टीप्लायर को बढ़ाना पड़ेगा, बढ़ा दिया और यहाँ पर आप देखोगे लाइट अभी धीरे धीरे शो होने लग गई है। अभी ये क्या है कि मैंने ies light डाला हूँ, मगर ies light में अभी इसकी फ़ाइल को मैंने डाला नहीं हूँ। ies light file होती है जिससे, जिससे क्या है कि इफेक्ट आता है इधर पे, वो इफेक्ट वाली फाइल मैंने यहाँ पर डाली नहीं है। तो इफेक्ट वाली फाइल को डालूंगा तो उधर पे इफेक्ट आना चालू होगा। और ies light को अच्छे से सीधा होना चाहिए लाइक this ऐसे। और मैं इसके अंदर अगर इफेक्ट वाली फाइल डालता हूँ, मतलब जो ies light वाली फाइल होती है उसको मैं लोड करता हूँ यहाँ पर, आपको इसके अंदर इफेक्ट दिखना चालू हो जाएगा। इधर पे ies light की फ़ाइल डालनी पड़ती है, ies light की फ़ाइल आपके पास होनी चाहिए जो इफेक्ट की फ़ाइल होती है उसके। तो मेरी जो इफेक्ट की फाइल्स है मैंने जहाँ पर रखा हूँ उस जगह से मैं लोड कर लेता हूँ। नंबर थ्री में सोलह नंबर वाला फाइल। तो अभी बोलेगा इसमें लाइट ज़्यादा ब्राइट यहाँ पर दिख रही है, मैं इसको render करके देख लेता हूँ कि मेरे को इधर पे कैसा है। इधर देखो यहाँ पर मेरे को ब्राइट दिख रही है, तो अभी मल्टीप्लाई को मैं उसके अकॉर्डिंग मैं थोड़ा कम कर लूँगा। अब मेरी मल्टीप्लाई इधर पे ज़्यादा होगी तो इसको इसके अकॉर्डिंग मैं थोड़ा कम कर लेता हूँ, लाइक तो मेरे को इफेक्ट भी नज़र आएगा अच्छे से।
देखो इफेक्ट नज़र आ रहा है अभी यहाँ पर, यहाँ पर हम लोग काफ़ी ज़्यादा ब्राइट दिख रहे हैं। देखो यहाँ पर देखो अच्छे बाउंस हो रहा है। लाइट के मल्टीप्लायर को बढ़ाओ तब आपको दिखेगा। लाइट के मल्टीप्लायर अगर बढ़ाओगे नहीं तो तब आपको ये इफेक्ट नज़र नहीं आएगा। अगर आपने लाइट डाला है तो उसका मल्टीप्लायर इंक्रीज़ कीजिए, तब आपको वो इफेक्ट एक वॉल के ऊपर इस तरह का कुछ इफेक्ट नज़र आएगा लाइट का, फिर वो अच्छा लुक देता है आपके सीन के लिए, ठीक है।
pixelnil.com यहाँ मिलते हैं आपको three D model, scene file, texture और tutorials. और भी यहाँ जानने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पर जाके आप विजिट कर सकते हो।